हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सिंगल कलर में बहुत ही आसान सा डिज़ाइन बनाने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन बनाना। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें थ्री के मल्टीपल में फंदे चाहिए। इस हिसाब से यहाँ पे मैंने पंद्रह फंदे रखे हुए हैं। तीन तीन फंदों में हमारा डिज़ाइन बनेगा। चार लाइनों का डिज़ाइन है और सीधी तरफ से शुरू होगा। डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। पहले फंदे को हम सीधे फंदे की तरह उतार देंगे, ऐसे उतार लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ से तीन फंदों में हमने डिज़ाइन को बनाना है। ये तीन फंदों में हम डिज़ाइन बनाएंगे। पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे और दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। बस यही तीन फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। ये एज का फंदा छोड़ के ये तीन फंदे हैं, इसको पूरी रो में हमने दोहराना है। धागे को फिर से अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। यानी पूरी रो में हमने ऐसा करना है, एक फंदा हमने उल्टा बुनना है और दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। धागे को पीछे करेंगे, ये लास्ट का एज का फंदा है, इसको हम सीधा बुन लेंगे क्योंकि हमारी सीधी साइड है। इस तरह डिज़ाइन की फर्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं सेकंड रो बैक साइड में। पहले फंदे को हम ऐसे उल्टे फंदे की तरह स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये वो सीधा फंदा है जो इधर हमने उल्टा बुना था। धागे को अपनी तरफ करेंगे और दो फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे जो कि हमने फर्स्ट रो में सीधे बुने थे। पूरी रो में हमने ऐसे ही करना है, यानी एक फंदा हमने सीधा बुनना है और दो फंदे हमने उल्टा बुनना है। एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे, धागे को अपनी तरफ करके लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि ये हमारी उल्टी साइड है। इस तरह डिज़ाइन की सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं थर्ड रो फ्रंट साइड में। थर्ड रो को सेम हमने फर्स्ट रो की तरह बनाना है। पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे और दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। पूरी रो में हमने ऐसे करना है, यानी एक फंदा हमने उल्टा और दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं।
धागे को पीछे करेंगे, लास्ट के एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फोर्थ रो बैक साइड में। अब हमने क्या करना है, पहले फंदे को उल्टे फंदे की तरह ऐसे स्लिप कर लेना है। धागे को पीछे करेंगे। अब हमने सारे फंदों को सीधा बुनना है। उल्टी साइड है, लेकिन फिर भी हमने सारे फंदों को सीधा बुनना है। इस तरह डिज़ाइन की फोर्थ रो को हमें सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। इस तरह चार लाइनों में डिज़ाइन बनके हमारा कंप्लीट हो गया है। आपने इन्हीं चार लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। जब आप दोहराते जाएंगे तो आपको बहुत ही प्यारा और आसान सा डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगा। डिज़ाइन बनने के बाद कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ये हमारा फ्रंट साइड है और ये हमारा बैक साइड है। बहुत ही प्यारा और बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.